नमस्कार, नागपुर हलचल में आप सभी का स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर के विविध हलचल पर।
अखिल भारतीय पुलक जनचेतना मंच द्वारा रत्नत्रय व्रत के उपवास करने पर उनकी अनुमोदन के लिए कर्तव्य प्रिय शिक्षिका जयश्री राजेंद्र नखाते का उनके निवास पर सम्मान किया गया। जयश्री नखाते ने पर्युषण पर्व में रत्नत्रय व्रत के उपवास किए, उसकी अनुमोदना की गई। महावीर गृह निर्माण सहकारी संस्था के अध्यक्ष डॉक्टर रविंद्र भुसारी, करियर मार्गदर्शक डॉक्टर नरेंद्र भुसारी, पुलक मंच परिवार के राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष मनोज बंड के हस्ते धर्म दुपट्टा अंतर्मना आचार्य श्री प्रसन्न सागर जी गुरुदेव लिखित सच्चे मित्र कौन यह किताब देकर और राजेंद्र नखाते ने मोतियों की माला से सम्मानित किया गया। डॉक्टर रविंद्र भुसारी ने कहा, पर्युषण पर्व त्याग तपस्या का पर्व है। इस पर्व में अनेक भक्त साधना करते हैं, तपस्या करते हैं। यह आत्मशुद्धि का पर्व है। उन्होंने जयश्री नखाते के उपवास की अनुमोदना की। डॉक्टर नरेंद्र भुसारी ने कहा, आचार्य श्री प्रसन्न सागर गुरुदेव तपाचार्य है, वह वर्ष भर तप करते रहते हैं। इस किताब से जयश्री नखाते को तप करने की प्रेरणा मिलती रहेगी। जयश्री नखाते ने सम्मान के जवाब में कहा, उन्हें धर्म के संस्कार उनके पिता से मिले। मैं और मेरा परिवार धर्म संस्कारों से आगे बढ़ रहा है। एकीकृत मानवतावाद के प्रणेता पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती के उपलक्ष्य में जिलाधिकारी विमला आर ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय के चित्र पर पुष्पहार अर्पण कर उन्हें अभिवादन किया। इस अवसर पर निवासी उपजिलाधिकारी विजया बनकर सहित कार्यालय के अधिकारी व कर्मचारी गण उपस्थित थे। विभागीय आयुक्त कार्यालय में पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती मनाई गई। इस अवसर पर नायब तहसीलदार आर के तिघोले ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय के चित्र पर माल्यार्पण कर उन्हें अभिवादन किया। इस अवसर पर विभागीय आयुक्त कार्यालय के कई अधिकारी व कर्मचारी गण उपस्थित थे। भारतीय संस्कृति के प्रखर छात्र और भारतीय जनसंघ के पूर्व अध्यक्ष एकीकृत मानवतावाद के प्रणेता पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती को अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया जाता है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की 105वीं जयंती पर महापौर दयाशंकर तिवारी एवं उप महापौर मनीषा धावड़े ने मनपा मुख्यालय में पंडित दीनदयाल उपाध्याय के तैल चित्र पर महानगर पालिका की ओर से माल्यार्पण कर विनम्र अभिवादन किया गया। इस अवसर पर उपायुक्त निर्भय जैन, जनसंपर्क अधिकारी मनीष सोनी, सहायक जनसंपर्क अधिकारी प्रदीप खरडेनविस, विनोद डोंगरे आदि उपस्थित थे। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रदेश महासचिव हेमंत गडकरी ने धरमपेठ स्थित मनसे कार्यालय में बड़ी संख्या में परेशान विभाग के कामगारों ने मुलाकात की। कोरोना काल में अपनी जान की बाजी लगाकर विभाग के लिए काम करने वाले इन ठेका कामगारों को पाँच वर्ष की सेवा देने के बावजूद अचानक हटा दिया गया है। यह शिकायत उन्होंने हेमंत गडकरी से की। गडकरी ने कहा कि ऊर्जा विभाग को अपनी नीति में तुरंत बदलाव करना चाहिए और इन ठेका श्रमिकों को उनके द्वारा प्रदान की गई पाँच साल की सेवा को देखते हुए विभिन्न ट्रांसमिशन सब स्टेशनों में समायोजित करना चाहिए। इस गंभीर मुद्दे पर हेमंत गडकरी ने विभाग के मुख्य अभियंता वाके के साथ टेलीफोन पर चर्चा की। ठेका कर्मियों को मनसे के उप जिलाध्यक्ष जयंत चौहान खापरखेड़ा से लाए थे। जिला अध्यक्ष किशोर सरायकर, नगर अध्यक्ष विशाल बैज, उपनगर अध्यक्ष प्रशांत निकम, वाहतूक सेना जिला संयोजक सचिन धोटे, कामगार सेना गणेश मुदलियार, सचिव घनश्याम निखाड़े, संभाग अध्यक्ष उमेश उत्तखेड़े, शशांक गिरडे, दुर्गेश साकुलकर, खुशाल मौदेकर, शेषराव भाकरे, सुरेश घोड़मारे, विक्की खड़से, अभय व्यवहारे, मोहित हिरडे आदि उपस्थित थे। शहर जिला कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष पश्चिम नागपुर के विधायक विकास ठाकरे के मार्गदर्शन पर शहर जिला कांग्रेस कमेटी सचिव सुनील जाधव ने अति आयुक्त राम जोशी को प्रभाग सत्रह इमामवाड़ा परिसर के आइसोलेशन हॉस्पिटल में रात्रिकालीन डॉक्टर दिए जाए ऐसा निवेदन दिया। निवेदन में बताया कि पिछले कुछ माह में डॉक्टर न होने के कारण नागरिकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। परिसर में रोजाना रात्रि में गैस्ट्रो पीड़ित मरीज अस्पताल में जा रहे हैं, लेकिन डॉक्टर न होने के कारण मरीज मेडिकल अस्पताल के चक्कर लगा रहे हैं। अति आयुक्त राम जोशी ने निवेदन पर गौर कर जल्द ही 15 से 20 दिनों में आइसोलेशन हॉस्पिटल में रात्रि में डॉक्टर दिया जाएगा ऐसा आश्वासन दिया। इस अवसर पर प्रभाग अध्यक्ष नारायण मलिक, युवा कार्यकर्ता रोहन गौतल आदि उपस्थित थे। हमारे प्रेरणा स्रोत पथ प्रदर्शक पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की जयंती अंत्योदय दिवस पर भाजपा व्यापारी आघाड़ी पूर्व नागपुर द्वारा महामंत्री संतोष काबरा के कार्यालय स्टोन स्टाइल गंगाबाई घाट चौक पर श्रद्धा सुमन के साथ मनाई। कार्यक्रम में भाजपा पूर्व नागपुर के अध्यक्ष संजय अवचट, भाजपा व्यापारी आघाड़ी नागपुर शहर के अध्यक्ष संजय वाधवानी ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय के छायाचित्र को माल्यार्पण करके श्रद्धा सुमन अर्पित किए। भाजपा व्यापारी आघाड़ी पूर्व नागपुर के अध्यक्ष राजेश मुनियार, महामंत्री विकास मिश्रा, राहुल जैन, राम अवतार अग्रवाल, तिलक आहूजा, संतोष शर्मा, राजेश जैन, चौबे व सभी बंधुगण उपस्थित थे। महामंत्री संतोष काबरा ने सभी पदाधिकारी व स्नेही बंधुओं का आभार माना।
आगामी मनपा चुनाव की तैयारियों में भाजपा ने एक कदम और बढ़ाते हुए विधानसभा अनुसार प्रभारी समितियों की घोषणा की। शहर अध्यक्ष प्रवीण दटके ने संगठन मंत्री डॉक्टर उपेंद्र कोठेकर की विशेष उपस्थिति में मंगलम टावर स्थित पार्टी कार्यालय में प्रमुख पदाधिकारियों की बैठक में यह घोषणा की। इस अवसर पर संगठन मंत्री सुनील मित्रा ने नामों का उल्लेख करते हुए पूर्व नागपुर में पूर्व विधायक अनिल सोले, मध्य नागपुर में विधायक गिरीश व्यास, दक्षिण पश्चिम में शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, पश्चिम नागपुर में पूर्व महापौर संदीप जोशी, दक्षिण नागपुर में पार्टी उपाध्यक्ष भोजराज डुम्बे, उत्तर नागपुर में संजय भेंडे प्रभारी घोषित किए गए हैं। समितियों में संगठन की जिम्मेदारी सुनील मित्रा, मतदार नोंदनी गिरीश देशमुख, प्रचार प्रसार मनपा संबंधित होर्डिंग बैनर इत्यादि के प्रमुख संदीप जोशी, कार्यकर्ता प्रशिक्षण प्रमुख प्रोफेसर प्रमोद पेंडके, मनपा राजकीय संबंधित महामंत्री संजय बंगाले, आघाड़ी समन्वयक एवं बूथ सम्मेलन प्रमुख महामंत्री रामभाऊ अंबुलकर, युवा मोर्चा तथा कार्यक्रम बैठक प्रमुख महामंत्री नरेंद्र बाल्या बोरकर, लोकसभा विस्तारक आशीष वांदिले, राशनिंग आंदोलन समन्वयक मुन्ना यादव, रमाबाई आवास योजना समन्वयक धर्मपाल मेश्राम, संजय गांधी निराधार योजना प्रमुख एडवोकेट संजय बालपांडे घोषित किए गए। दटके ने बताया कि मौजूदा हालात में नागरिकों पर विभिन्न प्रकार के अन्याय राज्य सरकार द्वारा किए जा रहे हैं। महापौर दयाशंकर तिवारी के सौजन्य से लहू सेना प्रमुख संजय कठाले ने चिंदी बाजार का नेतृत्व किया। दयाशंकर तिवारी से मुलाकात की। चिंदी बाजार का व्यवसाय करने वाले मातंग समाज को स्थायी दुकानें बांध कर दिए जाएंगे, ऐसा आश्वासन महापौर दयाशंकर तिवारी ने दिया। संजय कठाले ने एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि संतरा मार्केट में बैठे खोआ वाले, पान वाले, संतरा वाले को स्थायी दुकानें दी गई, लेकिन संतरा मार्केट में 100 साल पुराना कारोबार चलाने वाले मातंग समुदाय को जल्द से जल्द स्थायी दुकानें दी जानी चाहिए, ऐसी मांग संजय कठाले ने की है। संजय कठाले के नेतृत्व में सभी पवन मोरे, सुरेश कावले, अशोक खड़से, रुपेश सनेश्वर, जावेद पठान, रविंद्र खड़से, जितेंद्र गायकवाड़, जीवन गायकवाड़, विक्की ओगले, आरती गंगावने, पार्वती खड़से, अजाबराव खड़से, जयनवर खेले, सुशील शिलारे, रुपेश तायवाड़े, प्रेम तायवाड़े, संजय इंगले, मंगेश तायवाड़े आदि उपस्थित थे। समाज के अंतिम व्यक्ति को गरीबी से छुटकारा किस प्रकार मिले, इसके लिए जनसंघ के अध्यक्ष पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने आर्थिक लोकतंत्र पर विशेष ध्यान देते हुए एकात्म मानव दर्शन का नारा दिया, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सबका साथ सबका विकास के साथ पंडित के सपने को धरातल पर सच साबित कर दिया है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जयंती के अवसर पर भारतीय जनता पार्टी महानगर द्वारा मंगलम टावर पेठ में स्थित आयोजित कार्यक्रम में प्रखर वक्ता कुमार शास्त्री ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उल्लेख किया। इसके पूर्व पंडित दीनदयाल उपाध्याय के चित्र पर माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर कार्यक्रम के अध्यक्ष कैलाश चुटे, शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, महापौर दयाशंकर तिवारी, संगठन मंत्री डॉक्टर उपेंद्र कोठेकर, महामंत्री संजय बंगाले, राम अंबुलकर, नरेंद्र बाल्या बोरकर, संगठन मंत्री सुनील मित्रा, भोजराज डुम्बो के अलावा अनेक प्रमुख पदाधिकारी उपस्थित थे। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती के अवसर पर पूर्व नागपुर के हसनबाग में गरीब और जरूरतमंद लोगों को भाजपा कामगार आघाड़ी की ओर से निःशुल्क भोजन कराया गया। दीनदयाल उपाध्याय के जीवन का परिचय दिया। नीचा ठाकरे अध्यक्ष भाजपा महिला मोर्चा इस कार्यक्रम में उपस्थित थी। पूर्व पार्षद भास्कर पराते, महामंत्री कमलेश भगतकर, भाजपा हलबा आघाड़ी नागपुर ग्रामीण नितेश मांडवकर, राजेश बोकड़े, मनीषा काशीकर, रजत पराटे, यश पांडे, रंजना बोकड़े, प्रवीण शिरपुरकर, रुपेश निमजे, सुरेंद्र बेदी सहित अन्य कार्यकर्ता मौजूद थे। मध्य नागपुर के बड़े व्यापारिक केंद्र इतवारी में सबसे व्यस्ततम मार्ग सराफा बाजार को माना जाता है। यदि किसी को भी मस्कासाथ अनाज बाजार में जाना है तो इसी मार्ग से आना जाना होता है। 40 से 50 वर्ष पूर्व इस मार्ग को चौड़ा करने की योजना बनी। चलते चलते सन 2004 में इस मार्ग का चौड़ीकरण कर डामरीकरण किया गया। मार्ग का सौंदर्यीकरण होने के बाद सराफा बाजार में भी रौनक आते दिखी। अब नागपुर महानगर पालिका की ओर से वर्तमान में इस मार्ग को सीमेंट मार्ग बनाने का कार्य किया जा रहा है। सीमेंट रोड बनाने का काम शुरू होते ही जैसे इस मार्ग पर ग्रहण लग गया। अनेक महीनों से काम शुरू होने के बाद काम इतनी धीमी गति से है कि यहाँ के राहगीरों व दुकानदारों की हालत खस्ता हो गई है। बदहाली के आंसू बहते हुए इस मार्ग पर पूरा दिन अफरा तफरी का माहौल रहता है। महानगर पालिका के ठेकेदार ने यहाँ पर एक पैच सीमेंट का रोड के बीचों बीच बनाकर साइड में काम शुरू किया, लेकिन हालत ऐसी हो गई कि अब रोड के बीचों बीच इस सीमेंट के पेच पर वाहनों की कतार लग रही है। मात्र एक तिहाई हिस्से में दोनों तरफ से वाहनों का आवागमन शुरू है, जिस कारण दिन भर यहाँ जाम की स्थिति बनी रहती है। लकड़गंज थाना अंतर्गत चिंतेश्वर मंदिर के पास शनिवार को दिन दहाड़े लूट की वारदात हुई। बाइक पर सवार होकर आए तीन लुटेरों ने कुरियर कंपनी में काम करने वाले दो कर्मचारियों को चाकू की नोक पर मारने की धमकी दी। उनसे 21 लाख रुपए की रकम सहित वाहन लूट कर फरार हो गए। इस घटना से पुलिस विभाग में भी हड़कंप मच गया। लकड़गंज पुलिस सहित crime ब्रांच की टीमें जांच में जुट गई है। पुलिस को आरोपियों का सुराग मिलने की भी जानकारी है, लेकिन देर रात तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई थी। प्राप्त जानकारी के अनुसार इतवारी अनाज बाजार के भूतड़ा चैम्बर में कमलेश शाह नामक व्यापारी का आंगड़िया कुरियर है। शहर में कई आंगड़िया कुरियर वाले हवाला का ही काम करते हैं। शनिवार की शाम कार्यालय में काम करने वाले राम पुरुषोत्तम पटेल ने 21 लाख रुपए एक थैली में जमा किए।
अपने दोपहिया वाहन की डिक्की में रुपयों की थैली रखी और एक सहकर्मी के साथ छापरू नगर परिसर में रहने वाले मालिक के घर जा रहे थे। केट्टा कॉलोनी के समीप चिंतेश्वर मंदिर के सामने बाइक पर सवार तीन लुटेरों ने उनका रास्ता रोका। महमूदा शिक्षण और महिला ग्राम विकास बहुउद्देशीय संस्था, जो फार्मेसी कॉलेजों में तीन डिप्लोमा और एक बैचलर ऑफ फार्मेसी पाठ्यक्रम चला रही है, फार्मासिस्ट की महत्वपूर्ण भूमिका को पहचानने के लिए 25 सितंबर को विश्व फार्मासिस्ट दिवस मनाया। वार्षिक फार्मासिस्ट की भूमिका को बढ़ावा देने और उसकी वकालत करने वाली गतिविधियों को प्रोत्साहित करना था। कार्यक्रम का उद्घाटन पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद ने दीप प्रज्वलित कर किया। अपने प्रेरक भाषण में उन्होंने कहा कि फार्मेसी स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली का एक अभिन्न अंग है। उन्होंने यह भी कहा कि कोविड 19 के समय में फार्मासिस्ट ने अविश्वसनीय काम किया है, लेकिन सरकार और नीति निर्माताओं द्वारा फार्मासिस्ट की भूमिका को स्वीकार नहीं किया जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि संस्था ने कोविड 19 में संगरोध केंद्र के रूप में काम किया है और लोनारा परिसर में रक्तदान शिविर और पोस्ट कोविड 19 केंद्र भी संचालित किया है। फार्मासिस्टों में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर शामिल है और भारत में पिछले एक दशक में फार्मेसी पेशा लगातार विकसित होता जा रहा है। परिसर में ऑनलाइन फार्मा क्विज प्रतियोगिता और फार्मा पोस्टर प्रस्तुति प्रतियोगिता और भाषण प्रतियोगिता जैसी विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया। स्वच्छता पखवाड़ा के तहत शनिवार को स्वच्छ आहार थीम तथा रविवार को स्वच्छ प्रसाधन थीम पर मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे नागपुर के नेतृत्व में मंडल के रेलवे स्टेशनों तथा रेलगाड़ियों में स्वच्छता के स्तर और अधिक बेहतर बनाने की दिशा अभियान चलाया गया। शनिवार को स्वच्छ आहार थीम के तहत नामित अधिकारियों व पर्यवेक्षकों द्वारा नागपुर मंडल से गुजरने वाली रेलगाड़ियों के पेंट्री कार तथा स्टेशनों में खान पान यूनिटों का निरीक्षण कर बिक्री हेतु उपलब्ध खाद्य पदार्थ तथा पेयजल की उपलब्धता, गुणवत्ता, निर्धारित मूल्य सूची, स्वच्छता आदि की जांच की गई तथा जांच हेतु फूड सैंपल लिए गए। इस दौरान खान पान यूनिट संचालकों को सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग न करने व हाइजीनिक खान पान खाद्य पदार्थ की शुद्धता व स्वच्छता पर मार्गदर्शन कर आवश्यक निर्देश दिए। आज स्वच्छ प्रसाधन थीम के तहत नागपुर मंडल के सभी स्टेशनों के रिटायरिंग रूम, प्रतीक्षालय, विश्राम गृह के प्रसाधनों की गहन सफाई कर स्वच्छता अभियान चलाया जाएगा। साथ ही मंडल से गुजरने वाली रेलगाड़ियों में उपलब्ध शौचालयों की साफ सफाई के स्तर को और अधिक बेहतर बनाने की दिशा में स्वच्छता अभियान चलाकर स्वच्छता के प्रति जागरूक रहने एवं स्टेशनों और रेलगाड़ियों को स्वच्छ रखने में प्रशासन का साथ देने की अपील की जाएगी।
प्रभाग 27 में पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जयंती पर उपस्थित प्रमुख अतिथि भाजपा राष्ट्रीय परिषद सदस्य सुभाष कोटेचा के हस्ते फोटो पर माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर प्रमुखता से नगर सेविका दिव्या धुर्डे, रेणुका मसानिया, प्रभाग महामंत्री आर्यन दहीकर, तारा रॉय, महिला अध्यक्षा वर्षा कलोडे, महामंत्री सीमा ठाकुर उपस्थित थे। जयंती निमित्त आईसीआईसीआई एकेडमी की ओर से 10वीं एवं 12वीं पास विद्यार्थियों के लिए रोजगार प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें प्रमुखता से ऋचा सिंह एवं सुष्मिता चक्रवर्ती ने मार्गदर्शन किया। कार्यक्रम में युवक एवं युवतियों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। अपने वक्तव्य में कोटेचा ने कहा कि दीनदयाल उपाध्याय के जीवन को अगर हम अपना आदर्श बनाएंगे तो निश्चित हमारा जीवन सफल होगा। हमेशा अपने प्रभाग में कुछ न कुछ जनोपयोगी कार्यक्रम लेने पर नगर सेविका दिव्या धुर्डे की प्रशंसा की। कार्यक्रम को सफल बनाने में वंदना शास्त्रकर, वैशाली कराले, स्मिता मोहाड़ीकर, ममता खानजोड़े, भावना नवघरे, कमला त्रिपाठी, रेखा चौहान, सोनाली वरोडिया, संदीप वाडरे, प्रसाद वाड़े, बंटी वाघ, योगेश हलबे, विशाल शनिवारे आदि ने प्रयास किए। कार्यक्रम का संचालन अभिजीत मुले ने किया। अंतर्राष्ट्रीय हृदय दिन तथा अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस के उपलक्ष्य में स्वास्थ्य super speciality hospital Devnagar Nagpur एवं लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल मालगी नगर के संयुक्त तत्वावधान में मालगी नगर स्थित शिवाजी पार्क हनुमान मंदिर प्रांगण में हृदय रोग निदान शिविर का आयोजन किया गया था। शिविर की शुरुआत सुबह 9 बजे महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव डॉक्टर गिरीश पांडव एवं ब्लॉक अध्यक्ष प्रवीण गवरे की प्रमुख उपस्थिति में हुई। शिविर में नागरिकों की ECG, BP, blood sugar, BMI आदि की निःशुल्क जांच कर हृदय रोग संबंधी जानकारी दी गई। कार्यक्रम का प्रास्ताविक व सूत्र संचालन मंडल के सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर ने किया। आभार कैप्टन प्रभाकर विंचूरकर ने माना। शिविर में स्वास्थ्य सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल की ओर से डॉक्टर उज्ज्वला काले, ललित टावरी, आशीष हिंगवे, मोनिका घाड़े, करिश्मा, अक्षय ढोले एवं प्रफुल्ल ने अपनी सेवाएं दी। शिविर की सफलतार्थ रमेश साठवने, भाऊराव रोडे, नामदेवराव शिंगणे, भास्करराव गावंडे, वासुदेवराव खडसे, पुष्पा विंचूरकर ने अथक प्रयास किए। कार्यक्रम में रमेश जांगड़े, अशोकराव हर्षे, विजय नावकरकर, लक्ष्मीकांत जुमड़े, डॉक्टर चंद्रनाथ भागवतकर, किशोर कहाते, जंजाल आदि प्रमुखता से उपस्थित थे। चोरी की एक वारदात को अंजाम देने के बाद भाग रहे तीन शातिर चोरों को नागरिकों ने खापरी चौक के पास पकड़ लिया और उनकी जमकर धुलाई कर दी। बेलतरोड़ी पुलिस ने तीनों चोरों को गिरफ्तार कर थाने लाया और उनका आपराधिक रिकॉर्ड जांचा तो उन पर हत्या, हत्या की कोशिश और चोरी जैसे कई गंभीर मामलों के दर्ज होने के बाद सामने आई। इसके साथ ही आरोपियों ने अन्य चार मामलों को भी अंजाम देने की बात कबूल की है। सूत्रों के अनुसार फरियादी योगेश्वर विश्वनाथ बांगे का बेलतरोड़ी परिसर के नवदुर्गा सेल्स नाम से इंडियन ऑयल डिपो के सामने वर्धा रोड पर किराना की दुकान है।
फरियादी अपनी दुकान में मौजूद था। उसी दौरान नजर चुराकर तीन अज्ञात युवक उसकी दुकान के गल्ले में से नकदी राशि चुराकर फरार होने लगे, जिन्हें नागरिकों की मदद से फरियादी को पकड़ने में कामयाबी मिली और सभी ने आरोपियों की जमकर धुलाई कर दी, जिसके बाद उन्हें पुलिस के हवाले किया गया। पकड़े गए आरोपियों में सक्षम उर्फ मधुर प्रेमनाथ मौंदेकर, गोलीबार चौक निवासी सुरेंद्र लीलाधर होले टिमकी तहसील निवासी और फैजान अंसारी वकील अहमद मोमिनपुरा निवासी, इन लोगों का समावेश है। स्थानीय मोमिनपुरा क्षेत्र में प्रभाग आठ के भानखेड़ा क्षेत्र के कादर मस्जिद के पास से दस्तगीर होटल तक के बहुप्रतीक्षित खस्ता हाल नाले के जीर्णोद्धार का कार्य पूर्व मंत्री अनीस अहमद के आदेशानुसार नगर सेविका सैयदा खातून निजाम अंसारी के प्रयासों से प्रारंभ हो गया है। इस खस्ता हाल हो चुके नाले की वजह से स्थानीय नागरिकों को काफी परेशानियों व दुर्घटनाओं का सामना करना पड़ रहा था। पूर्ण नाले के पूर्ण निर्माण व दीवार के 25 लाख रुपए का भूमि पूजन सरपंच हाजी हनीफ, सैयदा खातून निजाम अंसारी, नईम अंसारी के हस्ते संपन्न हुआ। इस अवसर पर मुख्तार अहमद अंसारी, मोहम्मद गौस, मोहम्मद वकील, मोहम्मद इकबाल, अजहर, अब्दुल वद्दू, मोहम्मद फजल, मोहम्मद अलीम, मोहम्मद सुल्तान, सैकुद्दीन अंसारी, मोहम्मद अशकाफ, अजहर नुमानी, मोहम्मद सुल्तान जियाउद्दीन अंसारी, अलाउद्दीन अंसारी, मोहम्मद सफ़र, वकील अहमद, शमीम भाई तथा कई गणमान्य नागरिक उपस्थित थे। इस कार्य के प्रारंभ होने से क्षेत्र के नागरिकों ने नगर सेविका का आभार माना। मंगलवारी धोबी घाट नई बस्ती व गड्डी गोदाम वार्ड में धोबी घाट शेड के मरम्मत कार्य का शनिवार को महापौर दयाशंकर तिवारी के हाथों भूमि पूजन किया गया। इस अवसर पर सामाजिक कार्यकर्ता मंजीत सिंह ठाकुर, मुकेश गेडाम, मोहनित दुबे, भारती निकोसे, रुपेश मुदलियार, किरण हिवराले, राजेश समुद्रे, विशाल कांबले, ऋषभ लोखंडे आदि उपस्थित थे। पिछले कई महीनों से परिसर में धोबीघाट शेड की मांग स्थानीय नागरिकों द्वारा की गई थी। इस बारे में महापौर दयाशंकर तिवारी को जानकारी भी दी गई थी। महापौर ने परिसर में शेड के निर्माण के लिए आवश्यक निधि उपलब्ध करवाकर शेड के निर्माण के लिए रास्ता साफ कर दिया। महापौर द्वारा इस मामले को गंभीरता से लेने और शेड के निर्माण के लिए निधि उपलब्ध कराने में महत्वपूर्ण भूमिका के मद्देनजर परिसर के गणमान्य नागरिकों ने महापौर का आभार माना।
तो NAGPUR HULCHUL में आज के लिए इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।